है सो हेलो फुचर डॉक्टर्स कैसे हैं आप सब आइधिंक बहुत अच्छी होंगे मैं हूं आपके दोस्ट दोस्तों आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट है एक बहुत बड़ी गुड न्यूज है जी यहां कहते हैं अगर आपकी नियत अच्छी हो तो सारी कायन आपकी सपोर्ट में आ जाती है ऐसी ही एक अपडेट है आप सभी के लिए MBBS को लेकर प्राइबेट MBBS कॉलेज की 50% सीट्स जो है उनमें अब गवर्मेंट फीस लगेगा बहुत से बच्छे वेट करें तो फाइनली ओफीशल अपडेट आ चुकी है और फीस भी डिसाइड कर दी गई है लेकिन जो अपडेट है वो सिफ एक सिंगल स्टेट से है मैं आपको सारी बाते बताऊंगा लेकिन उससे पहले हमारे देश के प्रधान सेवक की बाते भी सुनते जाए है दो हजार बाइस के फेब्रोरी के महिने में प्राइम मिशन इन मुदी ने एक अनॉंस प्राइशन मिला और फिर क्या था एक बातों को भूल गए वो और सेंटर कुछ नहीं कर पाई बेजेपी सासित जो राज है वो भी कुछ नहीं कर पाई लेकिन हारे देश का एक बहुत प्रमुख राजी है बिहार बिहार के मुक्मंत्री है मिसर नितीश कुमार जी उन्हों पर ये रूल एपलाई होगा और उन्होंने कम्प्लीट जो डीटेल है वो शेर कर दी है कि एडमिशन के समय आपको कितनी फीज देनी है होस्टल फीज क्या होगी एलेक्रिसिटी बिल क्या होगा और जो अधर एक्सपरेंसेज वो कितने होगे तो आईए मैं आपको दिखा सब्दों में बताया क्या है आप देखना है अटिकल डिटेल है एंबिबिएस एडमिशन बिहार के निजी मेडिकल की आधी एंबिबिएस सीटों पर सरकारी दर की दर से दाखिला ठीक है बिहार के निजी मेडिकल कॉलेजिस की जो आधी सीटे है ठीक है यानि कि 525 टोटल स जो है अधिसोचना जारी कर दी गई है और फीस भी आ चुकी है जी हां यहां यह आप बताया गया है कि अखिर क्या कुछ हुआ था और उसके बाद बताया गया है कि जो यह सेशन है इस सेशन में यह एप्लाई होगा पुरा पढ़िए कि एक बार फिर से राष्ट्रिय चिकस् कॉलेज और विधी की जिम्यदारी है बिस बद्यालियों को प्रवेश समय निधारण प्रक्रिया को इस तरह से विवस्षित करना होगा कि प्रतेक वर्स अगस्त को मेडिकल को सच्रिक सत्र का सुरू हो जाए इस मताबिक दोह 24-25 सत्र में 30 अगस्त के बाद सुरू होने वा जमांकन सुल्क 1,000 रुपए, सिच्छर सुल्क 9,000 रुपए, होश्टल सुल्क 12,000 रुपए, जमानती सुल्क 10,000 रुपए, बिजली खबद 12,00 रुपए, पत्रका सुल्क 500 रुपए, कॉलेश गती विधी एक बार देना है 2,000 रुपए ठीक है इसके लाबा छात कल्यान पांच सेजा रुपए छात संग सुल्क सौ रुपए ये फीस आपको देनी है अपने MBBS admission के समय एक बार आप सभी official जो site counseling की है वहाँ पजा कर देख लिजेगा और college से भी बात कर लिजेगा कि ये rule apply हुआ है नहीं है क्योंकि government ने इस इसको announce कर दिया है अब इस पूरे ही matter पे आपका क्या opinion है आप अपने comment से में दे सकते हैं इस video में आप सभी देश के future doctors एवं सभी parents का बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद थेंकिसो मज जहिंद